बाद दोस्तों मैं हूँ गोरव और आप देख रहे हैं मारकेट रिपोर्ट आईए बात करते हैं गोल्ड की दोस्तों आज नया दिन नया हफता शुरू हो चुका है और मंडे मॉर्निंग है पिछला हफता जो हमने देखा वो गोल्ड के पिछले कई सेशन के लिए एक बहुत टाइम बाद ऐसा एक हफता रहा था जो एक करेक्शन के साथ गया था इससे पहले आपने जितने भी काफी टाइम से आप गोल्ड को देख रहे होगे तो किसी हफते में ऐसी करेक्शन हमने नहीं देखी थी जो हमने पिछले हफते देखी है बहुत मेजर मुवमेंट रही थी करीब 6000 पॉइंट की उसमें एक रेंज रही थी जो उसके lower end और upper end के बीच में थे 50,000 का level इसने downside में break करा था और upper side में 56,000 का level break करा था तो उसी के बीच में ये ट्रेड करता रहा तो गोल्ड के लिए अपने आप में अगर आप इसे परसेंटेज टर्मस में देखें तो करीब करीब 12% की इसमें ये रेंज रही है पचास जार की वैल्यू से तो gold के लिए 12% movement एक हफते में वो बहुत बड़ी बात है ठीक है तो आने वाले दिन ऐसे ही रहेंगे या इससे ज़्यादा खतरनाक हो सकते हैं या थोड़े stable होने के तरफ जाएंगे उसके लिए अब हम थोड़ा एक जो analysis कर रहे हैं उस पर बात करते हैं देखिए दोस्तों ये अभी आपकी स्क्रीन पर 15 मिनट का चार्ट है वैसे तो मैंने एक video अप्लोड किया था तो उसमें levels जो मैंने बताया थे उसमें कोई change नहीं है क्योंकि market भी जो मैं US dollar में अभी देख पा रहा हूँ वो 1938 पर अभी trade कर रहा है और initially ये जैसी हमारा जैसी ये comics market ओपन हुआ था तो 1950 इसने break करा था पर उसके ऊपर 1951 गया था उससे ज़्यादा ऊपर नहीं जा पाया था वहां से इसमें वापस एक correction आई और 1930 के level हमें downside में देखने को मिले तो already अपने high से 20 dollar से ज़्यादा एक correction दिखा चुका है और अभी 1938 39 पर ये trade कर रहा है तो कहीं ना कहीं हम ये चीज़ देख रहे हैं कि वापस वही trend हमें देखने को मिल रहा है जिसकी मैं आपसे लगातार बात कर रहा हूँ कि higher level पे बार बार अब gold को एक resistance face करने को मिलेगा buyers जितने भी हैं उनके लिए थोड़ा cautious होने की ज़रूरत है क्योंकि gold में अब उस तरीके की तेजी नहीं रहा गया है जिस तरीके की पहले रहा करती थी देखिए इसे मैं mcx पर भी आपको समझाता हूँ यहां आप देखेंगे यह market है यह market upside में गया market में यह सारी एक range में trade कर रहा है यह यहां से 50,000 जैसी इसने break करा था उसके बाद यह bounce आना शुरू हुआ bounce आने के बाद इसे बहुत एक heavy एक resistance phase करने को मिल रहा है इन levels पे ठीक है थोड़ा सा इसने और उपर जाने की कोशिश करी थी यहां पर sustain नहीं करा वापस यह इसी level पर आ गया और अभी हम देखते हैं कि आज का market कैसा होगा आज का market अगर यह वाला एक level है 51,800 का इस support level को अगर break कर देता है तो मैंने आपको नीचे में एक breakout level बता रखा है वो है 51,590 51,600 के नीचे आप breakout समझ लीजिए 51,590 इसके नीचे अगर यह आखर थोड़ा सा अपने आपको sustain कर लेता है जिसके chances ज्यादा इसलिए भी लग रहे हैं क्योंकि जो इसने Friday को अपना low लगाया था उस time यहां MCX पे इसने 51,840 का low लगाया था और उस time जो low कोमेक्स पे लगा था उस से भी नीचे का low इस time बहां लग चुका है यह होंगे कि 51,800 का level ब्रेक हो चुका होगा वो पहला sign होगा कि इसने इस resistance को ignore कर इस resistance पे जो प्रेशरी से face करने को मिल रहा था वो काफी heavy है और नीचे की तरफ एक छोटे छोटे और breakout दे रहा है इन levels पे ठीक है दूसरी चीज जो actual line है breakout की वो है 51590 यहां कहीं पर होगी ठीक है इसके नीचे भी अगर यह breakout देकर sustain करता है तो chances यह होंगे फिर आप थोड़े से एक longer term view लेके longer term view इसमें कभी भी कहीं कई महीने काव नहीं होता इस market में longer term मतलब आप उसे positional call ले सकते हैं आप carry over करने ही कि आप कोशिश कर सकते हैं market इस level को break करेगा इसके नीचे अगर थोड़ा sustain करता है तो 53,000 का आप एक stop loss लेके for the time being यह मैं यह नहीं कहा रहा है कि हमेशा का यहीं रहेगा for the time being जैसे यह इस level को break करेगा देखिए देखने में यह लग रहा है 1500 point का stop loss पर इस चीज़ को मैं आपको यह बताता हूँ थोड़ा सा एक घंटे की तरफ मैं आपको समझाता हूँ यह 1500 point ना जब से market इस तरीके से उपर चल रहा था इसने downside में कभी नहीं दिखा है और market सिर्फ यह एक point था जहां पर भी मेरे ख्याल से कितने लगे था कितने नहीं यह मैं कुछ कह नहीं सकता भी चेक करना पड़ेगा पर यहां पर भी जिस तरीके से चल रहा था इस point से नीचे 1500 point यह गया था नहीं गया था उसे एक बार चेक करना पड़ेगा तो एक rally जो आ रही थी ऊपर की site में उसमें भी यह तरीके से अगर यहां से एक downfall दिखाएगा पहली जिसके downfall हमेशा एक uptrend से ज़्यादा speed से आता है ज़्यादा तेज आता है तो इस stop loss को अगर मैं आपको बोल रहा हूँ पहला तो ही मैं अभी randomly बोल रहा हूँ तो क्या levels होंगे वो थोड़ा उसके बाद ही पता चल पाएगा 51590 के नीचे जैसे ऐसे market sustain करेगा तो actual level मैं आपको उसके बाद बता पाऊँगा देखते हैं कि क्या level रहता है क्या नहीं रहता पर हमारा जो एक next support level होगा वो 50,500 के बीच में कहीं पर होगा क्योंकि इसे retest करना होगा 50,000 का level तो उस पर हमारी एक नजर रहेगी ठीक है थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं चार गंटी की तरफ हम चलते हैं यहाँ पर हम देख रहे हैं कि यह जो movement थी उपर की side में ही थी यहाँ तक सारी सारी खतम हो गई अभी market ने इस तरीके से बाउंस लेना शुरू करा अभी यह downside में अगर आ रहा है इस support level के नीचे अगर यह trade लेना शुरू कर देगा तो chances पूरे पूरे यह होंगे कि 50,000 के ऊपर कहीं पर एक support लेने की खोशिच करेगा पर ultimately मैं आपको एक चीज़ फिर से बता रहा हूं कि जितने trade लें आप selling के लिए selling के trade लेने का मतलब मैं यह नहीं कहरा आपको कि जैसे यहां पर market आपको ऊपर की तरफ जाता हुआ लग रहा है तो आप यहां sell कर दें गलत market अगर ऊपर जाता हुआ लग रहा है तो आप wait करें आप avoid करें यहां पर देखिए यहां पर छोटी छोटी calls generate होती है buying की तो buying की call जब generate हो लिए मेरा आप से सिर्फ यह कहने का मतलब है कि आप buying ना करें trend के साथ रहेंगे देखिए दो चीज़े हैं पहला कि overall trend उसका कैसा चल रहा है दूसरा आपको intraday trend में कोई selling का एक breakout मिला है या नहीं मिला overall trend आप consider करेंगे selling वो intraday trend पे आप अपने trades को execute करेंगे यह एक छोटा सा एक फर्क है जो इस trend में और इस trend में आपको समझना है follow आपने इस trend को करना है trades आपने इस trend पढ़ लेने हैं दोनों में क्या similarity है क्या common चीज़ है कि आपने trade में enter तब करना है जब दोनों का trend एक ही side का हो यह अगर downside में है और यह intraday में अगर आपको upside trend दिख रहा है तो आप इसे avoid कर लें भले ही कितने भी strong signal हो आप इसे avoid कीजिए market में यह downside है यह भी downside है आप trade में enter कीजिए बहुत ही ज़्यादा safe आप रहेंगे इस theory को लेकर ठीक है इन चीज़ों को आप अपने practical trades में उतारना शुरू कीजिए जो भी आप trade ले रहे हैं आप चाहे इस चीज़ को थोड़ा सा paperwork पे execute कीजिए देखी आप एक दो महीने के result कैसा रहता है आप खुद देखेंगे कि जितने trades आपने trend के अगेस्ट लिये हैं intraday में उसमें आपको comparatively ज़्यादा loss बियर करना पड़ेगा है मैं नहीं कहारा कि इसमें loss नहीं होगा आपको बिलकुल होगा पर उनके comparatively कम होगा और उनके comparatively इसमें profit ज़्यादा होगा तो आपने जितना पैसा लगाया मान लीजिए आपने 100 रुपे लगाया है तो 100 रुपे में से अगर आप trend के against रहते हैं तो आपको 10 रुपे का profit होने के ज़्यादा chance रहेंगे अगर आप trend के against रहते हैं तो आपको ये profit 6 रुपे तक का रह सकता है यहाँ पर loss आपको 10 रुपे का हो सकता है और यहाँ आपको 6 रुपे का loss होगा यह आप दोनों scenario में समझी यहाँ पर आपको net profit रहा 4 रुपे का इस तरीके से आप इस चीज़ को समझी कि आपका overall जो आपकी strategy है वो एक favorable condition में जानी चीए और जिसका आपको हमेशा benefit मिलना चीए तो gold में मैंने आपको अभी जो level बताया एक तो 51590 ये आपको इस पर ज़्यादा नजर रखनी है इस से पहले अगर 51800 अगर execute हो जाता है आप यहाँ selling की position ले सकते हैं इंट्राडे में जो stop loss रहेगा वो यहाँ पर एक level है 52550 ये इंट्राडे का आपका stop loss रहेगा ये पर थोड़ा सा आपके लिए ज़्यादा रिस्की हो सकता है वो रिस्की या फिर यहाँ पर जब आप trade ले रहे हैं तो आप थोड़ा सा इस चीज़ का wait कीजिए कि क्या आगे का ये level market गिरते गिरते में ये level break हो रहा या नहीं हो रहा क्योंकि 200 रुपए का एक difference है इसमें ये अगर 200 रुपए का difference भी अगर ये cover कर लेता है तो आपने 5800 में अगर एंटर कर रहा है आप market में selling की position में ही बैठी है ठीक है तो ये ही था मेरा goal पहवी का वीडियो और कोई major change नहीं है comics में तो मुझे लगता नहीं कि और कुछ हमें कुछ levels का ध्यान रखना है तो वीडियो अच्छा लगाओ तो like करें शेयर करें बने रहें मिट साथ देखते रहें ये market report धन्यवाद